कभी कभी जीवन में एक ब्यक्ति है जिसको कहते हैं दुरभाग है और वो हमारा पीछा नहीं छोड़ता है हम जतना अच्छा करने की कोशिश करते हैं हमसे उतना बुरा हो जाता है उसमें ब्यक्ति गलती नहीं है गलती इस किस्मत की है और ये दुरभाग की और हमें ले जात तो क्या दुरभाग आपके पीछे भी है क्या आप भी उस दुरभाग से प्रेशान है और आप चाहते हैं कि ये दुरभाग हमारा पीछा छोड़े तो अभी बहुत अच्छे दिन चल रहे हैं सत्मी अश्टमी नौमी आने वाली है कुछ नहीं आपको छोटा सा काम करना है आपको क्या करना है आपको एक रोटी अपनी ऊपर से साथ बार उतार करके कोई व्यक्ति देखे ना और उसे आप सुबह जल्दी जा करके चौराहे पर रख्या जाओ पहली बात दूसरी बात यह है कि आप दुर्भाग से बहुत परिशान हैं कभी मरने के बिचार जाते हैं कभी भगने के बिचार जाते हैं तो आप इंची जों से घवड़ाए ना आप को सुक्र बार के दिन आप किसी फकीर को किसी सन्यासी को गुड़ और चना इसका दान दो यदि आप ऐसा साथ सुक्र बार कर लेते हैं और यदि आप सन्यासी को इध्यान ड़कना सन्यासी हो फकीर हो ऐसी ब्रक्तियों के लिए गुड़ और चना का आप दे के दान कर क्या हो तो आप देखेंगे आपका दुर्भाग महा भाग में बदलने लगेगा और एक दिन आप भी खुस हो करके कहेंगे कि अब मैं दुर्भाग साली नहीं हूँ अब मैं सुभाग साली हूँ